नमस्कार तो सना जावेद के साथ शादी करके शोएब मलिक ने जब इंस्टाग्राम और अपने ट्विटर हैंडल पे बताया कि वो शादी कर रहे हैं तो उसके बाद लोगों ने उनकी बैशिंग शुरू कर दी थी। कई लोग सानिया मिर्ज़ा की साइड लेकर ये बोले कि उनके साथ धोखा हुआ है। कई लोगों ने ये कहा कि पाकिस्तानी पर कभी भी विश्वास करना ही नहीं चाहिए। खैर, अभी जो लेटेस्ट खबर वो है कि सानिया मिर्ज़ा पहले तो ये बता रहे थे सानिया मिर्ज़ा के पिता कि ये खुला है मतलब जिसमें जो वुमेन है वो अपनी तरफ़ से जो डाइवोर्स ले लेती है। मगर उन्होंने ये कहा, बाद में थोड़े दिनों के बाद ये सामने आया सानिया मिर्ज़ा के टीम की तरफ़ से कि उनका डिवोर्स हो चुका है और दोनों तरफ़ से सानिया मिर्ज़ा और शोएब मलिक इन दोनों ने ही डिवोर्स के पेपर साइन किए हैं। खैर, ये तो काफ़ी कम संभावनाएँ लग रही हैं क्योंकि उनके पापा ने जो शुरुआत में कहा था वही ज़्यादा लोग मान रहे हैं कि ऐसा ही हुआ होगा और ये जो बात है तलाक की कवर अप करने के लिए की होगी। मगर ये बात है कि इस चीज़ से ये क्लियर हो जा रहा है कि शोएब मलिक जो है वो सानिया मिर्ज़ा को तलाक नहीं देना चाहते थे और ये भी पता चला कि और इवन शोएब मलिक के जो पेरेंट्स हैं वो भी इस अपनी अगली शादी से खुश नहीं हैं और कोई भी खुश नहीं था, मगर फिर भी उन्होंने की, जिसकी वजह से सानिया मिर्ज़ा को ये पसंद नहीं आई ये बात कि वो दो बीवी रखें तो इस वजह से उन्होंने खुला कर लिया उनके साथ। खैर, अब ये बात आ रही है कि सानिया मिर्ज़ा काफ़ी ठीक है अपनी लाइफ में, बहुत ही अच्छी जा रही है। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट भी डाला है जिसमें वो बहुत ही अच्छी दिखती हुई नज़र आ रही है। खैर, कई लोग उनको इंस्टाग्राम पर काफ़ी प्रेज भी कर रहे हैं। मगर इसी के साथ साथ एक और कंट्रोवर्सी शोएब मलिक के साथ जुड़ गई है। उन्होंने एक जो मैच है बीपीएल का, बांग्लादेश प्रीमियर लीग का, उसमें तीन नो बॉल एक ओवर में फेंकी थी, जिसके बाद उन्हें सस्पिशियस मैच फिक्सिंग में लोग मान रहे हैं कि वो हो सकते हैं, इसलिए वहाँ से वो सस्पेंड हो गए हैं। हालाँकि ये जो फैक्ट्स हैं ये प्रूव नहीं हुए हैं कि उन्होंने फिक्सिंग की है या नहीं, मगर उन पर अब जाँच चलेगी। कई लोग इस बात का ट्विटर पे और अदर हैंडल्स पे ये मजाक बना रहे हैं कि जो इनकी नई बीवी है वो बहुत ही ज़्यादा खर्चा करती है, इस वजह से उन्हें ये हथकंडे अपनाने पड़ रहे हैं अपनी बीवी को खुश करने के लिए। खैर, इंडियंस काफ़ी खुश हैं इस बात से कि शोएब मलिक ऐसी चीज़ में फंसे हैं, मगर वो निर्दोष हैं या दोषी हैं वो हमें टाइम के बाद पता चलेगा जब जांच खत्म होगी। उसके लिए हमारे चैनल को देखते रहिए, हम आपको ज़रूर उस बारे में अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।